हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। आज हम क्लास वन साइंस के chapter fourteen up in the sky के पेज नंबर 83 पढ़ेंगे। देखो, हम ये पढ़ चुके थे, तो आज हम ये पढ़ेंगे स्काई के बारे में। स्काई में क्या-क्या दिखाई देता है उसके बारे में आज हम पढ़ेंगे। The sky looks different during the day and at night. We see the sun, moon, stars and clouds in the sky. मतलब दिन में, डे मतलब दिन और नाइट मतलब रात। दिन में और रात में स्काई अलग-अलग दिखाई देता है। कैसे अलग दिखाई देता है? जैसे दिन में आसमान में सूरज दिखाई देता है और चारों तरफ उजाला होता है या लाइटिंग होता है, लेकिन रात को आसमान में सितारे दिखाई देते हैं और चारों तरफ अंधेरा छाया हुआ होता है। तो ये है डिफरेंस दिन और रात में स्काई कैसा दिखता है। The sky looks different during the day and at night. We see the sun, moon, stars and clouds in the sky. और हम आसमान में या स्काई में, आकाश में हम क्या देखते हैं? सन को देखते हैं। देखो ये है सन, सन मतलब सूरज या सूर्य, एंड मून चंद्रमा भी देखते हैं, और स्टार सितारे भी देखते हैं, एंड क्लाउड्स बादलों को भी हम आसमान में देखते हैं। तो हम सन को देखते हैं। तो आज हम द सन के बारे में पढ़ेंगे। देखो ये है sun. The sun is a big ball of fire. It gives us heat and light. It is very big but looks small because it is very far away. It rises in the morning and sets in the evening. It seems to change its place throughout the day. The sun is a big ball of fire. Sun क्या है? सन एक, सूरज एक आग का एक बड़ा सा गोला है। आग का, फायर मतलब आग, आग का एक बहुत बड़ा गोला है। कौन? The sun. It gives us heat and light. हमको सन से क्या मिलता है? सूरज से क्या मिलता है? हमको सूरज से हीट मिलता है। हीट मतलब धूप या हमको गर्म लगता है। इसके लाइटिंग या इसका लाइट, सन का लाइट हमको गर्म महसूस होता है। It is very big but look small. ये सूरज बहुत बड़ा है लेकिन ये बहुत छोटा दिखता है। क्यों छोटा दिखता है? Because it is very far away, far away, क्योंकि ये हमसे बहुत दूर है, इसीलिए सूरज हमको बहुत छोटा दिखता है, लेकिन ये असल में बहुत बड़ा होता है सूरज। It rises in the morning and sets in the evening. और सूरज सुबह को उठता है, पूर्व दिशा से उठता है and sets in the evening और शाम को पश्चिम दिशा से डूब जाता है। It seems to change its place throughout the day और ऐसे ही ये सूरज अपना जगह बदलता रहता है। कैसे बदलता है? जैसे सुबह को सुबह को उठता है पूर्व दिशा से और आफ्टरनून को हमारे सिर के ऊपर दिखाई देता है और शाम को या इवनिंग को वो क्या करता है? पश्चिम दिशा से डूब जाता है। तो ऐसे ही सूरज अपना स्थान बदलता रहता है। तो ये था सन के बारे में। देन देखो फैक्टोपीडिया पढ़ेंगे। Sometimes when the sun shines through the rain we see a rainbow in the sky. इसका मतलब कभी-कभी जब बारिश की वजह से सूरज सूरज जब बारिश के माध्यम से भीग जाता है तब रेनबो दिखाई देता है, आसमान में रेनबो दिखाई देता है। रेनबो मतलब इंद्रधनुष, इंद्रधनुष दिखाई देता है। तो इसको पढ़ना और समझना।